इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Grinding Wheel के डिस्क्रिप्शंस के बारे में। जी हाँ, grinding Wheels में कुछ कोड्स होती हैं, जैसे यहाँ पे दिख रहा है A twenty four S B F. इसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ हर एक कोड का क्या मीनिंग है। साथ में देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है 100 multiply by 6 multiply by 16 M M, ये कौन सा डायमेंशन होता है ये भी बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा अंत। तो फ्रेंड्स ये है हमारा grinding Wheel, आप देख सकते हैं। Grinding Wheel को जब भी आप करीब से देखेंगे तो वहाँ पे लिखा है देखिए 80 मीटर पर सेकंड, ये इसकी स्पीड है, लीनियर स्पीड है। और यहाँ पर जो लिखा है 100 मल्टीप्लाई बाय 6 मल्टीप्लाई बाय 16, तो 100 जो है इसका डायमीटर है, आउटर डायमीटर है वो 100 एम एम है, 6 एम एम है इस grinding Wheel की थिकनेस है, जबकि 16 एम एम जो है वो इसके इंटरनल डायमीटर है, जहाँ ये अंदर जहाँ इसका होल पोर्शन है, जहाँ पर आपका ग्राइंडर मशीन का जो शाफ्ट है वो फिट होता है, वो पोर्शन का डायमीटर 16 एम एम है। अब जो ये नीचे में लिखा हुआ है जैसे A twenty four S B F, इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ कि ये सारे कोड्स का क्या-क्या मीनिंग होता है। सैम्पल ले लिया है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सबसे पहले सीक्वेंस के आगे देखिए प्रीफिक्स लिखा हुआ है, प्रीफिक्स में लिखा हुआ है डब्लू। ये मैन्युफैक्चरर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो ये सैम्बल दे या फिर ना दे, तो ज़रूरी नहीं है कि ये प्रीफिक्स आपके हर grinding Wheel में हो। अब देखिए यहाँ पर ये एब्रेसिव लिखा हुआ है, पहला जो लिखा हुआ है ए, ये एब्रेसिव जो है वो क्या होता है? एब्रेसिव उस छोटे-छोटे पार्टिकल के कण होते हैं जो grinding Wheel में लगे होते हैं। Grinding Wheel का काम होता है कि आपका जो भी मेटल है या फिर नॉन मेटल है उसमें से आपको जो एक्स्ट्रा मटेरियल निकालने के लिए आप grinding का इस्तेमाल करते हैं। Grinding process is finishing process. Metal को फिनिश करना है तो आप वहाँ पर grinding करते हैं। तो एब्रेसिव देखिए यहाँ पर ए लिखा हुआ है, या तो यहाँ आपको ए लिखा हुआ मिलेगा या सी लिखा हुआ मिलेगा। अगर ए लिखा है तो उसमें एल्यूमिनियम ऑक्साइड का जो है एब्रेसिव यूज़ हुआ है। अगर वहाँ पे सी लिखा हुआ है तो सिलिकॉन कार्बाइड का एब्रेसिव उस व्हील में यूज़ किया गया है। यहाँ इससे आपको ये पता चलेगा। अब आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रेन। ग्रेन में यहाँ पे 36 दिया है, तो 36 क्या है ये बता रहा है ग्रेन के साइज को। देखिए ग्रेन दो तरह के होते हैं, एक कोर्स होता है, एक मीडियम होता है। कोर्स का मतलब जो बड़े साइज का होता है उसे कोर्स कहा जाता है, और दूसरा होता है मीडियम, और तीसरा भी होता है जो होता है फाइन, जो यहाँ पर दिया नहीं हुआ है। लेकिन देखिए कोर्स का मतलब ये हुआ कि बड़े-बड़े एब्रेसिव पीस के जो ग्रेन्स हैं वो बड़े-बड़े पीस में हैं, और इससे अगर आप फिनिशिंग करेंगे इस टाइप के व्हील से grinding करेंगे तो आपको ज़्यादा फिनिशिंग नहीं मिलेगी। अगर आपको ज़्यादा फिनिशिंग चाहिए तो मीडियम ग्रेड के आपको grinding Wheels का इस्तेमाल करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 30, 36, 46 और 60, अगर ये, ये लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए 36 लिखा है तो ये मीडियम साइज के ग्रेन्स हैं इस grinding Wheel में। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर के लिखा हुआ है। के क्या बता रहा है? के ग्रेड को बता रहा है। ग्रेड आप नीचे में देखिए, यहाँ पर तीन ग्रेड होते हैं grinding Wheel के, सॉफ्ट, मीडियम और हार्ड। ग्रेड ये बताता है कि आपका grinding Wheel जो है उसे किस तरह के सरफेस पर आप यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्ट सरफेस पर या फिर मीडियम सरफेस पर या फिर हार्ड सरफेस पर। तो यहाँ पर देखिए ये के लिखा हुआ है, तो सॉफ्ट में ए से लेकर के एच तक, अगर लेटर ए से लेकर एच तक लिखा है तो वो सॉफ्ट में है, आई से लेकर पी में लिखा हुआ है तो वो मीडियम ग्रेड का grinding Wheel है, यानी आप उसको मीडियम हार्डनेस वाले ऑब्जेक्ट पर यूज़ कर सकते हैं ग्राइंडिंग के लिए। वैसे ही अगर क्यू से लेकर एक्स तक लिखा हुआ है तो आप हार्ड मटेरियल पर उस grinding Wheel का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ए जो है वो सबसे सॉफ्टेस्ट ग्रेड है और एक्स जो है सबसे हार्डेस्ट ग्रेड का grinding Wheel है। यहाँ पर के लिखा हुआ है तो ये मीडियम ग्रेड का grinding Wheel है, यानी आप इसको मीडियम हार्डनेस वाले ऑब्जेक्ट पर यूज़ कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आगे लिखा हुआ है फाइव। फाइव क्या बताता है? स्ट्रक्चर को बताता है। स्ट्रक्चर से हम क्या समझेंगे? देखिए grinding Wheel का स्ट्रक्चर का मतलब ये होता है कि उसमें जो लगे हुए एब्रेसिव पार्टिकल हैं, जो छोटे-छोटे कण हैं एब्रेसिव पार्टिकल के, वो कितने दूर-दूर में लगे हुए हैं, पास में लगे हुए हैं या फिर दूर में लगे हैं। अगर पास में लगे होंगे तो उसे डेंस कहा जाएगा, डेंस यानी कि घना। तो अगर एक से लेकर के आठ तक लिखा हुआ है तो डेंस, डेंस स्ट्रक्चर है आपके grinding Wheel का। अगर नौ से लेकर पंद्रह तक नंबर उसमें कोई सा भी लिखा हुआ है तो वो ओपन स्ट्रक्चर है उसका, यानी कि उसमें जो ग्रेन्स हैं, जो आपके, अ, एब्रेसिव पार्टिकल है, वो ज़्यादा दूर दूर में है। डेंस एक नंबर है तो सबसे ज़्यादा घना होगा अगर एक लिखा हुआ है तो। वैसे ही अगर आठ लिखा हुआ है या फिर पंद्रह लिखा हुआ है तो सबसे कम घना होगा। अब देखिए यहाँ पर आर लिखा हुआ है, आर क्या बताता है? आर बताता है बॉन्ड को। बॉन्ड का मतलब क्या होता है? जो grinding Wheel में एब्रेसिव पार्टिकल्स जो लगे हुए हैं, छोटे-छोटे कण, जिसकी वजह से ग्राइंडिंग हो पाता है, वो किस बॉन्ड के थ्रू आपस में कनेक्टेड हैं व्हील पे। तो देखिए यहाँ पर छह टाइप के बॉन्ड होते हैं। यहाँ पे आर लिखा हुआ है यानी कि रबर बॉन्ड है। अगर वी लिखा होता तो विट्रीफाइड, बी होता तो रेसिनॉइड बॉन्ड होता, आर लिखा है यहाँ पे तो रबर बॉन्ड है, ई लिखा होता तो शैलेक बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होता वो आपस में, और एस लिखा होता तो सिलिकेट बॉन्ड के थ्रू आपस में कनेक्टेड रहता। अगर ओ लिखा होता तो ऑक्सीक्लोराइड बॉन्ड के थ्रू आपस में कनेक्टेड होता। तो अब देखिए फ्रेंड्स, आगे यहाँ पर जो 17 लिखा हुआ है ये सफिक्स है, ये मैन्युफैक्चरर के ऊपर डिपेंड करता है और ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि ये कोड यहाँ पर दिया हो।
एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए ये बॉस्क का एक grinding Wheel है, आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पर स्क्रीन पर। इसमें जो कोड लिखा हुआ है उसे मैंने जूम करके दिखाया है। यहाँ पर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, A twenty four S B F. तो A twenty four S B F दिया हुआ है। ये बॉस्क का grinding Wheel है, इसमें सफिक्स भी नहीं है ना ही प्रीफिक्स भी नहीं है, यानी कि पहला वाला जो लेटर है वो भी नहीं है, आखिरी वाला लेटर भी नहीं है, क्योंकि ये ऑप्शनल होता है। तो अब देखिए यहाँ पे ए लिखा हुआ है, ए लिखा है इसका मतलब ये हुआ कि इसमें एब्रेसिव जो है वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का यूज़ किया गया है। उसके आगे लिखा हुआ है 24, तो 24 क्या बता रहा है आपका ग्रेन साइज बता रहा है। तो ग्रेन दो टाइप के हैं यहाँ पर, कोर्स और मीडियम। 24 किसमें है, कोर्स, यानी कि ये grinding Wheel जो है ये कोर्स है, इससे रफ फिनिशिंग मिलेगी, बहुत ज़्यादा फाइन फिनिशिंग नहीं मिलेगी। कोर्स ग्रेड का grinding Wheel है। अब आगे देखिए इसमें लिखा हुआ है एस, तो एस क्या बता रहा है, एस बता रहा है इस grinding Wheel के ग्रेड को। एस किस में आता है, आप नीचे देखिए तो नीचे में सबसे लास्ट यानी हार्ड में आता है। तो ये जो grinding Wheel है ये हार्ड ग्रेड के grinding Wheel है, इसको हार्ड मटेरियल पर grinding करने के लिए यूज़ किया जाएगा, हार्ड ऑब्जेक्ट पर, हार्ड सरफेस पर। अब देखिए इसके आगे में लिखा हुआ है बी, तो बी क्या बता रहा है आपको, बी जो है आपको बता रहा है बॉन्ड टाइप। बॉन्ड क्या है, यहाँ पर बी लिखा हुआ है। बी का मतलब होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं रेसिनॉइड बॉन्ड। लेकिन जब कभी भी बी के साथ एफ साथ में लिखा होगा, यानी कि बी एफ लिखा होगा जैसा कि इस व्हील पे लिखा हुआ है, तो वो होगा रेसिनॉइड रीइंफोर्स्ड बॉन्ड, यानी कि इस grinding Wheel में रेसिनॉइड रीइंफोर्स्ड बॉन्ड का इस्तेमाल किया गया है। एक चीज़ और है, इस grinding Wheel में स्ट्रक्चर नहीं दिया हुआ है, यानी कि ये ओपन स्ट्रक्चर का है कि डेंस स्ट्रक्चर का है, ये नहीं दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये थे grinding Wheel के नंबर कोडिंग के डिस्क्रिप्शन। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।